हम बात करेंगे delhi sultanate की from the year 1206 to 1256। Video दो या तीन पार्ट होंगे इसके, अगर एक वीडियो बनेगा तो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, तो इसको हम पार्ट्स में पढ़ेंगे। आज हम गुलाम डायनेस्टी की बात करते हैं, ठीक है। अब देखिए, 1206 से पहले भी हमारे ऊपर सक्सेसफुल इन्वेजन जो इंडिया पे पहला था वो था 712 में by the king Mohammad bin Qasim. King तो नहीं था, एक कबीले का सरदार था। और हमारे यहाँ जो राजा थे वो थे दाहिर, सिंध के राजा थे, उनको इसने मार दिया था, ठीक है, और अपना रूल एस्टेब्लिश किया था। लेकिन फिर ये ज़्यादा दिन तक रूल कर नहीं पाया था। उसके बाद मोहम्मद गजनी आया, वो सोमनाथ टेम्पल को लूटता था और भाग जाता था, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान उस टाइम यहाँ राजा थे, वो उनको हर बार छोड़ देते थे। ये उनकी बहुत बड़ी गलती थी। सत्रह साल उन्होंने उसको सत्रह बार माफ़ किया। मोहम्मद गजनी जो था वो कहता था कि अगर मेरी लाइफ और बड़ी होती तो मैं हर साल इसको लूटता। इंडिया के पास इतना पैसा था और ये लोग जंगली थे, कबीलों में रहने वाले थे, इनके पास कोई रिसोर्सेज नहीं थे। इंडिया एक रिसोर्सफुल कंट्री था उस टाइम भी। तो देखिए, कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो 1206 में गुलाम डायनेस्टी को फाउंड करने वाला। इस डायनेस्टी के और भी नाम याद रखने हमें, जैसे यामिनी और इल्बरी डायनेस्टी भी इसका नाम है, ठीक है ना, तो ये हमें याद रखना है। इसने लाहौर को अपने कैपिटल बनाया था और दिल्ली में कुतुब मीनार का कंस्ट्रक्शन इसी ने शुरू करवाया था। और फर्स्ट फ्लोर बनवाने जैसे इसने कंप्लीट हुआ तो ये बार पोलो खेलते हुए घोड़े से गिर गया था और घोड़े ने इसको मार दिया था। ये स्टोरी है। अब कहते तो हैं कि इसी ने बनवाया था कुतुब मीनार, लेकिन आप देख सकते हैं फ़ोटो में पिलर्स नज़र आ रहे हैं हमें, ये स्टैचूज़ हैं, आइडल्स हैं देवी देवताओं की। तो कुतुब मीनार में ये सब आइडल्स, इनका क्या काम? तो ऐसा कहा जाता है कि इससे पहले एक हिंदू मंदिर था और फिर इसने इसको तोड़ के अपना नाम दिया। और ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी एक सूफ़ी सेंट था, उसके नाम से इसका नाम कुतुब मीनार रख दिया। इसको कंप्लीट करवाया था इल्तुतमिश ने। इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन ऐबक का सन इन लॉ था, ठीक है। इल्तुतमिश की बात करें तो he was a son in law of Qutubuddin Aibak. Ranthambore का किला इसने जीता था 1206 में। उसके बाद ग्वालियर और जालोर को भी इसने कंकर किया था। मालवा रीजन को भी इसने जीता था, ठीक है। इसके बारे में इस इसके बाद वाले जो रूलर्स थे वो काफ़ी वीक थे, तो इसे फाइनली अपनी बेटी razia sultan को सुल्तान घोषित करना पड़ा। ये है razia sultan का एक पोर्ट्रेट, ठीक है। इल्तुतमिश की बेटी थी। अब देखिए इस्लाम में क्या है, औरतों को पर्दे में रहने की अनुमति है, वो पर्दा उनको रखना ही पड़ेगा। लेकिन जो razia sultan थी उसने इसको ओपोज़ किया। उसने कहा कि मैं पर्दा नहीं पहनने वाली, मैं बुरके में नहीं रहूँगी। और उसने कोट जो वहाँ के राजा पहनते थे और कैप, ये देख सकते हैं आप कैप और ये इस तरह का जो उनका राजाओं के पहनने का सुल्तान जो पहनते थे वो इसने पहने। तो इसका काफ़ी ओपोज़ किया टर्किश एरिस्टोक्रेट जो थे उन्होंने इसका अपोज़ किया कि कैसे एक औरत हमारे ऊपर रूल कर सकती है, क्योंकि वो मानते हैं कि औरत में दिमाग नहीं होता, ठीक है। और इसका काफ़ी विरोध किया इन्होंने, इसी वजह से इसका रूल सिर्फ चार साल चला।
बारह सौ ट्वेल्व थर्टी सिक्स से लेके ट्वेल्व फोर्टी तक। फिर इसको इसने अल्तुनिया नाम का कोई आदमी था उससे शादी की और ट्वेल्व फोर्टी में इन दोनों को ही असैसिनेट कर दिया गया। ये इसका एक मकबरा है razia sultan का, काफ़ी मूवीज़ बनी है इसके ऊपर। अब देखिए balban, balban जो था वो चहलगानी ग्रुप का एक स्लेव था। जब इल्तुतमिश राजा बना था उसके फोर्टी स्लेव्स थे, फेमस बैंड ऑफ फोर्टी था, उसके जो अरिस्टोक्रेट्स थे उनमें से ये एक था, ठीक है। अब एक स्लेव जब राजा बनता है तो वो क्या करेगा, वो अपने आप को भगवान घोषित कर लेता है। balban ने अपने आप को गॉड कहा था कि यह सुल्तान जो होता है वो गॉड होता है, और इसने सिजदा और पैबोस शुरू किए थे, यानी कि जो भी राजा के दरबार में आएगा वो इस तरीके से राजा के सामने झुकेगा और राजा के फीट के ऊपर किस करेगा, ठीक है। ये इसने सिजदा और पैबोस शुरू किए थे। और इसकी जो पॉलिसी थी वो थी आयरन एंड ब्लड, यानी कि जिसको भी ये बैटल में जाता था हराने के बाद वहाँ जितने भी सैनिक होते थे या जो भी आदमी लड़ सकता था उसको ये मार देते थे, यानी कि आयरन तलवारों से उसको मार देते थे। और उसकी जो वाइफ और उसके जो बच्चे हैं, औरतें जितनी भी थी, उनको ये कैद करके ले जाते थे और अपने सैनिकों में बांट देते थे, ठीक है। ये मैंने बताया ये जंगली लोग थे, ये जहाँ से आए थे वहाँ पे रिसोर्सेज की कमी थी और इनका यही रहन सहन था। इनके पास कोई पॉलिसी नहीं थी, बस ये एक दूसरे को मारते थे और राजा बन जाते थे, ठीक है। तो balban के बाद खिलजी डायनेस्टी पढ़ेंगे हम। आ, balban के बाद जैसे जितने रूलर्स थे वो इनकैपेबल थे, उनमें जैसे balban मरा तो सभी में सुल्तान बनने की एक होड़ सी लग गई और एक दूसरे को मार देते थे। क्यूमर्स बना, क्यूमर्स को फिर जलालुद्दीन खिलजी ने मार दिया। जलालुद्दीन खिलजी को उसी के नेफ्यू ने, सन इन लॉ अला अलाउद्दीन खिलजी ने मार दिया। तो इस तरीके से ये एक दूसरे को मारते रहते थे क्योंकि ये जंगली लोग थे, इनका कोई सिस्टम नहीं था। तो जो balban है उसने काफ़ी स्ट्रिक्ट लॉज बनाए थे ताकि कोई और इसकी तरह किंग न बन जाए, सुल्तान न बन जाए, ठीक है। तो अगला जो वीडियो होगा वो खिलजी डायनेस्टी पे होगा, ठीक है।